मकान के पिल्लर के लिए खोदेगे गड़े में गिरने से एक 17 महीने के बच्चे की मोत हो गई है मामला रियासी जिले की तसील भमाग की पंचायत सुजंधार के कडू कोट मोड़ा खुड़र का है यहां पर एक बच्चा जो है वो मकान के लिए खोदेगे पिल्लर में गिर गया जो गड़ा किया था पिल्लर के लिए उसमें गिर गया गरवालों को पता नहीं चला और पिल्लर में पानी था क्योंकि आज सुबा इस इलाके में तेज बारिश हुई थी और बारिश के चलते पिल्लर के लिए खोदेगे गड़े के बीच में पानी जमा हो गया था और 17 महिने का बच्चा जिसका नाम निखिल ठाकुर था पुत्र कुलदीब सिंग वो उस गड़े में गिर गया और गरवालों को जब पता चला तब तक बेहत देर हो चुकी थी यानि की निखिल ठाकुर जो की 17 महिने का एक बच्चा था उसकी मोत हो गई थी तैसील भमाल की पंचायत सुझनतार के कडू कोट के मोड़ा खुदर का ये मामला है और कोट्रू एक बिलेज है उसके भी ये साथ लगता इलाका है वहां का ये मामला है यहां पर एक बच्च जो है वो मकान के पिल्लर के लिए खोदे के गड़े में गिर गया जिसमें पानी जमा था आज सुबह तेज बारिश उस इलाके में हुई थी जिससे वहां पर पानी जमा हो गया था उस गड़े में और वो बच्चा उसी गड़े में गिरा जब गर्वालों को पता चला तो तब तक निखिल ठाकूर की मोत हो गई थी और ये जो मकान का काम था, कुलदीब सिंग जो कि निखिल ठाकूर के पीता है, उनके घर का काम चल रहा था, उनका कच्चा मकान था, पक्का मकान बनाने के लिए उन्होंने पिलर के लिए गड़े खोदे हुए थे, और उसी एक गड़े में गिरने से जिसमें पानी जमा था, बारिश का पानी जमा हुआ था, निखिल ठाकूर 17 महीने के बच्चे की दर्दनाक मोत हो गई है, ये मामला तसील भुमाग से सामने आया है, फिलाल इस अपडेट में इतना ही मुझे दीजिया अनुमती धन्यावाद,